Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं Class-10 का चैप्टर नंबर 12 मानव संसाधन, जिसमें हम पढ़ेंगे भारत की जनगणना के बारे में जो कि 2011 में हुई थी, उससे कंसर्निंग फैक्ट्स। और इन क्वेश्चंस को लाने में समय इसलिए ज़्यादा लग गया क्योंकि हमारी बुक्स के अंदर बहुत सारे फैक्ट्स मिसप्रिंटेड हैं। इसके जो नेक्स्ट चैप्टर है, जो ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, उसके अंदर भी अभी जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत सारे नेशनल हाईवेज़ के नाम चेंज किए हैं और भी बहुत सारे चेंजमेंट हुए हैं, तो इसकी वजह से वहाँ के फैक्ट्स में भी काफ़ी बदलाव हुआ है। और जब बदलाव होता है तो डेफिनेटली वो क्वेश्चन और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो वो ही हमारे यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इस वजह से हमें टाइम लग गया है। दूसरा, आप पीडीएफ से कंसर्निंग एक बात और मुझे आपसे बतानी है कि आप जब पीडीएफ ले रहे हैं, जो भी बच्चे ले रहे हैं, जब काफ़ी बच्चों ने लिया है, तो उन बच्चों से एक रिक्वेस्ट है कि बच्चे, आप लोग सोचते हैं अलग-अलग बातें पूछते हैं, तो बेटर है कि आप उनको व्हाट्सएप पे सैम्पल पेपर के लिए अप्लाई करें, उन पे सैम्पल व्हाट्सएप पे सैम्पल लिखकर भेजें, तो वो आपको जो कंप्यूटर वाले सर हैं आपको सैम्पल प्रोवाइड करा देंगे, जिससे आपका कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा कि वो किस टाइप के हैं। ठीक है, सारे क्वेश्चन वही हैं जो आपको यहाँ पे करवाए गए हैं। एसएसटी से कंसर्निंग क्वेश्चंस ही आपको RBSE की जो बुक्स हैं वो क्वेश्चंस ही आपको उसमें प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपके पास, भारत में प्रथम जनगणना कब हुई थी? भारत में प्रथम जनगणना कब हुई थी? देखिए, प्रथम जनगणना और प्रथम व्यवस्थित जनगणना ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं। तो प्रथम जनगणना कब हुई थी? ये आपकी हुई थी 1872 में लॉर्ड मेयो के काल में। और प्रथम व्यवस्थित जनगणना, जिसके ऊपर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत की प्रथम व्यवस्थित जनगणना कब की गई? तो भारत की जो प्रथम व्यवस्थित जनगणना है वो 1881 में हुई थी और वो हुई थी लॉर्ड रिपन के काल में। तो ये भी पूछा जाता है कि किसके काल में ये प्रथम व्यवस्थित जनगणना हुई थी, तो लॉर्ड रिपन के काल में ये 1881 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सन 2011 में होने वाली जो जनगणना है वो भारत की कौन सी जनगणना थी? भारत की कौन सी जनगणना थी ये? ये आपकी 15वीं जनगणना थी जो 1872 से 2011 के बीच की थी। ठीक है, 15वीं जनगणना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सन 2011 में होने वाली जनगणना भारत की कौन सी व्यवस्थित जनगणना थी? देखिए, व्यवस्थित जनगणना और जनगणना मैंने आपको बताया था उसमें डिफरेंस है। तो जब आपसे केवल व्यवस्थित, केवल जब तक व्यवस्थित शब्द का यूज ना किया जाए तब तक आपको 15वां लिखना है, और इनकेस अगर व्यवस्थित शब्द का, व्यवस्थित जनगणना शब्द का उपयोग किया जा रहा है तो आपको क्या लिखना है? 14वीं जनगणना ये कहलाएगी। कौन सी है? 14वें नंबर की कहलाती है, जो 1881 से 2011 के बीच की मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सन 2011 में होने वाली जनगणना भारत की स्वतंत्रता के पश्चात होने वाली कौन सी जनगणना थी? हमारा जो देश स्वतंत्र हुआ है उसके बाद से कौन सी जनगणना थी ये? तो ये आपकी सातवीं जनगणना थी जो उन्नीस सौ इक्यावन से 2011 के बीच में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान की कुल जनसंख्या कितनी है? जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान की कुल जनगणना कितनी है? कितनी है आपके राजस्थान की जनगणना? ये आपका पड़ता है छह करोड़ पिचासी लाख अड़तालीस हजार चार सौ सैंतीस। ठीक है, छह करोड़ पिचासी लाख अड़तालीस हजार चार सौ सैंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? तो इसमें आपको बताना है आठवां स्थान। और इसमें एक और मिसकंसेप्शन है और वो क्या है, आपका तेलंगाना राज्य 2011 के बाद बना था और जो कि और अगर तेलंगाना राज्य के बनने के बाद उस चीज को देखा जाए तो ये सातवां राज्य होता है जो भारतीय जनगणना के अनुसार आता है। तो सर्वाधिक तो तेलंगाना बनने के बाद इसका स्थान जो सातवां है और वैसे 2011 के हिसाब से देखा जाए तो आठवां स्थान था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम जनसंख्या वाले पाँच जिले कौन से हैं? इनको क्रम से आपको याद करना होगा ताकि आपको ये याद रह सकें और आप इनके आंसर आसानी से दे पाएं। जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम जनसंख्या वाले पाँच जिले कौन से हैं? न्यूनतम जनसंख्या वाले कौन से हैं? जैसलमेर को पता है, जैसलमेर के मैक्सिमम जो क्षेत्र है वो आपका क्या है, मरुस्थल है, तो वहां पे डेफिनेटली सबसे कम लोग पाए जाएंगे। दूसरा है प्रतापगढ़, फिर सिरोही, फिर बूंदी और राजसमंद। यानी सबसे कम न्यूनतम जनसंख्या किसकी है? जैसलमेर की है। फिर प्रतापगढ़ दूसरे नंबर पे आता है, तीसरे नंबर पर सिरोही आता है, चौथे नंबर पे बूंदी और पांचवें नंबर पर राजसमंद है। ये सब क्रम से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में अधिकतम जनसंख्या वाले पांच जिले कौन से हैं? अभी हमने पढ़े थे न्यूनतम और अब हम पढ़ रहे हैं अधिकतम। तो अधिकतम आपको पता है जयपुर है, जयपुर हमारे राजस्थान की कैपिटल है, तो डेफिनेटली यहाँ पर ही सबसे ज्यादा होने की संभावना होती है। दूसरा है जोधपुर, जोधपुर भी कैपिटल से कम नहीं है, वो भी आप मिनी कैपिटल कह सकते हैं। तो जयपुर, जोधपुर, उसके बाद तीसरे नंबर पे अलवर, चौथे नंबर पे नागौर और पांचवें नंबर पे उदयपुर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में आयु वर्ग जीरो से छह वर्ष, देखिए ये जो जीरो से छह वर्ष है इसको बाल जनसंख्या क्षेत्र में माना जाता है, बाल वर्ग में माना जाता है जीरो से छह वर्ष को, और इसकी जनगणना अलग से की जाती है। तो जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में आयु वर्ग जीरो से छह वर्ष में अधिकतम जनसंख्या वाले पांच जिले कौन से हैं? मतलब सबसे ज्यादा बच्चे किस जिले के अंदर हैं, कौन से जिलों में हैं? तो वो देखिए आप, सबसे ज्यादा जयपुर में, दूसरे नंबर पे जोधपुर में, तीसरे नंबर अलवर, चौथा नंबर नागौर और उदयपुर पांचवें पे। तो यही क्रम है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में आयु वर्ग जीरो से छह वर्ष का यानी आपका बाल वर्ग जो है उसमें सर्वाधिक जनसंख्या प्रतिशत किस जिले में है। इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया मान लीजिए आपके यहाँ पर जो किसी क्षेत्र में 200 लोग हैं, 200 लोग में से जो 20 लोग हैं वो कैसे हैं, वो जीरो से छह वर्ष की आयु वर्ग में आते हैं। तो इसका मतलब क्या क्या हो गया, वहाँ का जनसंख्या प्रतिशत बाल वर्ग का क्या हुआ, वहाँ का 10 प्रतिशत हो गया, यानी 200 में से मात्र 20 लोग। तो इस वजह से इस तरीके से जो सर्वाधिक जनसंख्या प्रतिशत जो है राजस्थान में किस जिले में है, तो वो आपका जैसलमेर के अंदर है और जैसलमेर उन्नीस पॉइंट सैंतालीस परसेंट जो है वो बाल वर्ग में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनसंख्या 2011 के अनुसार राजस्थान में बाल वर्ग में न्यूनतम जनसंख्या वाले पाँच जिले कौन से हैं? न्यूनतम जनसंख्या वाले पाँच जिले कौन से हैं? तो ये आपका जैसलमेर जिसमें सबसे कम बच्चे पाए जाते हैं, फिर प्रतापगढ़, फिर बूंदी, फिर सिरोही और लास्ट में राजसमंद। ये क्रम से हैं। तो सबसे कम बच्चे जैसलमेर के अंदर, देखिए आपको पता है जनसंख्या प्रतिशत सबसे ज्यादा जैसलमेर में है, लेकिन न्यूनतम जनसंख्या भी जैसलमेर के अंदर, ठीक है। तो आपको समझना होगा जैसलमेर में सर्वाधिक बाल वर्ग है, उसके बाद प्रतापगढ़ में, फिर बूंदी के अंदर, फिर सिरोही और फिर राजसमंद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में आयु वर्ग जीरो से छह वर्ष यानी बाल वर्ग का न्यूनतम जनसंख्या प्रतिशत किस जिले में है? सबसे कम जनसंख्या बाल वर्ग की किस जिले में है? तो वो आपका श्री गंगानगर है, जहां केवल बारह पॉइंट सत्तानवे प्रतिशत बाल वर्ग के लोग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक महिला जनसंख्या वाले पांच जिले कौन से हैं? सर्वाधिक महिला जनसंख्या किन जिलों में है राजस्थान के अंदर? तो सबसे ज्यादा जयपुर में है, उसके बाद जोधपुर, फिर अलवर, फिर नागौर और फिर उदयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में महिला जनसंख्या कितने प्रतिशत है? हमारे टोटल पूरे राजस्थान के अंदर जब जनगणना 2011 हुई थी तो राजस्थान में जो महिला जनसंख्या है वो कितने प्रतिशत है? तो ये 48.14 प्रतिशत महिलाएं हैं हमारे राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक पुरुष जनसंख्या वाले पांच जिले कौन से हैं? पुरुष जनसंख्या वाले पांच जिले कौन से हैं? ये आपका क्रम से जयपुर, फिर अलवर, जोधपुर, नागौर और उदयपुर। सबसे पहले आपका जयपुर आता है, फिर अलवर आएगा, फिर जोधपुर, फिर नागौर और फिर उदयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में पुरुष जनसंख्या कितने प्रतिशत है? टोटल राजस्थान में आपको पता है महिला प्रतिशत से आप पुरुष पुरुष जनसंख्या का प्रतिशत भी निकाल सकते हैं, दोनों में से एक भी याद हो तो आपको कितना है 51.86 परसेंट यानी इक्यावन पॉइंट छियासी प्रतिशत आपकी पुरुष जनसंख्या 2011 के अनुसार रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में पुरुष व स्त्री वर्ग में न्यूनतम जनसंख्या वाले पाँच ज़िले कौन से हैं? जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में पुरुष व स्त्री वर्ग में न्यूनतम जनसंख्या वाले पाँच ज़िले कौन से हैं? तो ये आपके क्रमशः जैसलमेर, प्रतापगढ़ दूसरे नंबर पे, सिरोही तीसरा, बूंदी चौथा और राजसमंद पाँचवें नंबर पे आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 2001 जनगणना व 2011 की जनगणना। देखिए क्वेश्चन तो वैसे सामान्य तौर पे आपको 2011 से ही आएँगे, लेकिन जब कंपैरेटिव स्टडी के क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं तो 2001 की जनगणना और 2011 की जनगणना के आधार पर कुछ क्वेश्चंस मैंने इसमें डाले हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, तो उनको आप देख लीजिए। 2001 की जनगणना और 2011 की जनगणना के अनुसार जो दशकीय वृद्धि दर है, मतलब आपको पता है 10 साल में ये हुई है, तो 10 साल में जो वृद्धि दर है वो कितने प्रतिशत की कमी आई है। हमारे देश में जो है वृद्धि दर है उसमें कमी आई है और 2011 से 2011 के बीच में तो कितनी कमी आई है, तो देखिए आपका 7.1 परसेंट की कमी आई है दशकीय वृद्धि दर में, और 2001 में जो 28.4 प्रतिशत था वो 2011 में 21.3 प्रतिशत रह गया। ठीक है, जो क्या दो अट्ठाईस पॉइंट चार प्रतिशत था जो आपकी वृद्धि दर थी वो आपके 2011 में 21.3 प्रतिशत दर्ज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक वृद्धि दर वाले तीन जिले कौन से हैं? जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक वृद्धि दर वाले तीन जिले कौन से हैं? तो सबसे ज्यादा बाड़मेर जिसमें 32.5 प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जैसलमेर 31.8 प्रतिशत की और जोधपुर में 27.7 प्रतिशत की। ये जो एरिया है ये एक्चुअल में कुछ मरुस्थलीय या फिर नेचुरली ये ऐसे एरिया हैं जहाँ पर निवास आसान नहीं होते हैं, लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है तो निवास स्थान सहूलियत और अनुकूलताएं बढ़ती जा रही हैं और इसी वजह से यहाँ पर जीवन यापन की संभावनाएँ बढ़ती जा रही हैं और प्रोडक्शन रेट वृद्धि दर बढ़ता जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम वृद्धि दर वाले तीन जिले कौन से हैं? तो आपका श्री गंगानगर जो है उसमें मात्र 10 प्रतिशत रही, झुंझुनू में 11.7 प्रतिशत और पाली के अंदर 11.9 प्रतिशत दर्ज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2001 की जनगणना व 2011 की जनगणना के साथ जनघनत्व में भी इतनी वृद्धि दर्ज की गई है। जनघनत्व आप समझते हैं जैसे कि एक किलोमीटर के एरिया में कितने लोग रह रहे हैं, ये आपका एक तरीके से जनघनत्व हो गया। तो 2001 में जनगणना और 2011 की जनगणना के अनुसार जनघनत्व में कितनी वृद्धि दर्ज की गई है? तो ये आपका 35 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर की वृद्धि दर्ज की गई है। यानी 2001 में जहाँ पर एक किलोमीटर के अंदर एक सौ पैंसठ व्यक्ति रहते थे, आज 2011 में वहाँ पर 200 व्यक्ति निवास कर रहे हैं। तो यहाँ पर 35 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर के हिसाब से वृद्धि दर्ज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक जनघनत्व वाले तीन जिले कौन से हैं? सर्वाधिक जनघनत्व यानी कम भूमि पे ज्यादा निवास करने वाले, तो यहाँ पे सबसे ज्यादा पॉपुलेशन कहाँ पे दिखाई देती है? हम जानते हैं जयपुर के अंदर, क्योंकि वो है हमारे देश राजस्थान का कैपिटल। और जयपुर के अंदर पाँच सौ पचानवे लोग एक किलोमीटर के दायरे में रहते हैं। वहीं भरतपुर में 503 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं और इसी तरह दौसा में चार सौ छिहत्तर लोग प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। तो सर्वाधिक लोग किस क्षेत्र में रहते हैं? जनगणना सबसे ज्यादा किसका है? जयपुर का, दूसरे नंबर पे भरतपुर का और तीसरे नंबर पे दौसा का। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम जनघनत्व वाले तीन जिले कौन से हैं? 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम जनघनत्व वाले तीन जिले कौन से हैं? तो ये आपके हैं जैसलमेर, जिसमें मात्र सत्रह व्यक्ति पर प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं, बीकानेर में अठहत्तर और बाड़मेर में बानवे। तो इस तरीके से सबसे कम जनघनत्व वाले कौन से हैं? जैसलमेर प्रथम पे, बीकानेर दूसरे नंबर पे आता है और बाड़मेर आपका तीसरे नंबर पे आता है जनगणना 2011 के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2001 की जनगणना व 2011 की जनगणना के अनुसार लिंगानुपात में कितनी वृद्धि दर्ज की गई है? लिंगानुपात में वृद्धि दर्ज की गई है। लिंगानुपात क्या है आपका? आपका 1000 पुरुषों पे स्त्रियों की संख्या, तो वो क्या है? तो देखिए सात की वृद्धि इसमें दर्ज की गई है। 2001 में 921 स्त्री थे एक हजार पुरुष पर, वहीं 2011 में 928 महिलाएं स्त्री हो गई 1000 पुरुष पर। तो इसमें कितने का डिफरेंस आया? इसमें सात की वृद्धि हुई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक लिंगानुपात वाले तीन जिले कौन से हैं? सर्वाधिक लिंगानुपात वाले तीन जिले कौन से हैं? डूंगरपुर जिसमें नौ सौ चौरानवे है, राजसमंद नौ सौ नब्बे और पाली नौ सौ सत्तासी। यहाँ सर्वाधिक लिंगानुपात पाया जाता है राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात दर्ज किया गया है? सर्वाधिक लिंगानुपात किसमें दर्ज है? तो आपका जैसलमेर में है, जहां आठ सौ इक्कीस से आठ सौ बावन हो गया। पहले कितना था? उसका 821 था और अब दूसरी बाद में क्या हुआ? आठ सौ बावन हो गया। तो 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात दर्ज किया गया है? मतलब यहाँ पे सर्वाधिक का मतलब किसमें सबसे ज्यादा चेंजमेंट सबसे ज्यादा हुआ है, किसमें सबसे ज्यादा वृद्धि दर बढ़ी है। तो यहाँ पे जो लिंगानुपात की जो सबसे ज्यादा वृद्धि हुई है वो जैसलमेर के अंदर हुई है। क्वेश्चन में थोड़ा सा डिफरेंस है, उसको आप चेकआउट कर लीजिएगा। 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में किस जिले में लिंगानुपात सर्वाधिक कमी दर्ज की गई है? 2011 जनगणना के अनुसार सर्वाधिक राजस्थान में किस जिले में लिंगानुपात में सर्वाधिक कमी दर्ज की गई है? तो वो आपके डूंगरपुर में की गई है, जहां 1022 थी 1000 पुरुषों पर लड़कियां या स्त्रियां, और वो अब नौ सौ चौरानवे देखी गई हैं काउंटिंग में 2011 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम लिंगानुपात वाले तीन जिले कौन से हैं? न्यूनतम लिंगानुपात वाले तीन जिले कौन से हैं? तो आपका धौलपुर है जहां मात्र 846 महिलाएं हैं 1000 पुरुषों पे। उसी तरह जैसलमेर के अंदर आठ सौ बावन है 1000 पुरुषों पे, और इसी तरह करौली में आठ सौ इकसठ हैं 1000 पुरुषों पे। तो आपका सबसे जो कम लिंगानुपात वाला जो जिला है वो धौलपुर है, दूसरे नंबर पे जैसलमेर और तीसरे नंबर पे करौली। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 2001 जनगणना व 2011 की जनगणना के अनुसार बाल लिंगानुपात यानी जो बाल वर्ग का लिंगानुपात है उसमें कितनी कमी दर्ज की गई है? तो कितनी कमी है? 21 की कमी दर्ज की गई है, ये काफी ज्यादा है। 2001 में जहां 909 बच्चियां पैदा होती थी 1000 लड़कों पर, वहीं पर 2011 में 888 लड़कियां पैदा हो रही हैं 1000 लड़कों पे। तो ये बहुत मेजर लिंगानुपात दर्ज किया गया है जो नेगेटिव है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक बाल लिंगानुपात, 2000 जनगणना के अनुसार 2011 की जनगणना के अनुसार जन राजस्थान में जो सर्वाधिक बाल लिंगानुपात है वो किस तीन जिलों में कौन से हैं? तो बांसवाड़ा है जिसमें 934 है, प्रतापगढ़ में 933 और भीलवाड़ा में 928। तो आपको समझ में आ गया होगा, बांसवाड़ा प्रथम पे, प्रतापगढ़ द्वितीय और भीलवाड़ा तृतीय पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 2011 जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम लिंगानुपात वाले तीन जिले कौन से हैं? जो बाल वर्ग आपका आता है आयु वर्ग जीरो से छह वर्ष में, उसमें न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिले तीन जिले कौन से हैं? तो वो आपके झुंझुनू आठ सौ सैंतीस, सीकर आठ सौ अड़तालीस और करौली आठ सौ बावन। ठीक है, तो इसी के साथ आपका ये पार्ट मैं करता हूँ समाप्त। अभी मैं शायद एक या दो पार्ट और बन सकते हैं इस चैप्टर में। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।